Hello everyone, this is Himanshu Tyagi और ये वर्कआउट जो आज हम शूट करने हैं ये प्रैक्टिकली दो दिन पहले शूट होना था। रीज़न क्या है क्यों नहीं हो पाया, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है ये belt. Belt की वजह से मैं वर्कआउट शूट नहीं कर पाया, क्योंकि जब हम हैवी लिफ्ट यूज़ करते हैं तो सेफ्टी बहुत मैटर करती है, इसलिए ये डिले हुआ। तो इसी तरीके से आज हम करने वाले हैं अपनी हैवी कंपाउंड मूवमेंट सीरीज में, जो कि हम करेंगे अपना deadlift. Let's go. तो बार को अपना प्लेस कर लेते हैं जहाँ मुझे वर्कआउट करना है, जहाँ deadlift करनी है। हमारा कॉर्नर चेंज होता रहता है, जहाँ मुझे अच्छा लगता है मैं वो जिम के कॉर्नर्स ढूंढ लेता हूँ। पहले हम उधर करते थे स्वेट, और आज मैंने पोजीशन चेंज करी है क्योंकि स्वेट मैं सामने देखूंगा तब वर्कआउट करूंगा। तो सबसे पहले करते हैं अपना normal warm up, so that हमारी लोअर बैक अच्छे से एंगेज हो जाए, क्योंकि deadlift जो है वो लोअर बैक के लिए बहुत मेजर रोल प्ले करती है। तो जस्ट वांट मेक श्योर कि हाँ आप पाँच पाँच की प्लेट लगाएं और एक अपना पोजीशन और पोस्चर चेक कर लें ताकि आपकी मसल जो अच्छे से खुल जाए। तो सबसे पहले जो दो या तीन चीज़ रोल इंपॉर्टेंट प्ले करती हैं हैवी लिफ्ट जब हम करते हैं, जैसे deadlift हो गया या कोई भी ऐसी कंपाउंड मूवमेंट जिसमें हम बहुत हैवी लिफ्ट कर रहे हैं, लाइक deadlift हो गई या बेंट ओवर रोज हो गई, उसके लिए मैंने एक टेक्निक आप लोगों के लिए बताता हूँ कि हमें जो हमारी बार है, ओलंपिक रोड है हमारी, उससे हमें इतना दूर रहना है सो that जब हम अपने बैठें, और इसमें सबसे पहले आपने अपने हिप्स को पीछे लेके आना है। जब आप अपने हिप्स पीछे लेके जाएंगे तो आपकी शिन जो है वो ऑटोमेटिकली बार से टच हो जाएगी, लाइक this. मैं ऐसे भी उठा सकता हूँ, बहुत सारे लोग ये गलती कर देते हैं जो बार ऐसे उठाते हैं और अपनी लोअर बैक गवा बैठते हैं। इसलिए डॉक्टर्स भी रिकमेंड करते हैं कि जब भी आप कोई भी हैवी वेट उठा रहे हैं, लिफ्ट कर रहे हैं, तो आप ये करके उठाएं, ये पोजीशन होनी चाहिए। आप देख लीजिए, मैं साइड में भी करके दिखा रहा हूँ, लाइक this. तो इसी तरीके से हमें करना है। शिन आपकी टू फिंगर्स का डिस्टेंस रहेगा, then one travel होते हुए सीधे आएगी, then जिस पोजीशन पे आप ऊपर आए हैं उसी पोजीशन पे वापस नीचे लेके जाना है। तो अभी दो या तीन रैप इससे करेंगे और वेट धीरे धीरे इंक्रीज करते रहेंगे। और जैसा कि मैंने वर्कआउट के शुरू में बताया है कि ये जो आज हम टेक्निक कर रहे हैं ये compound heavy compound movement series है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें जो हमें वेट एक्चुअल में मारना है, जो वर्किंग सेट होगा मेरा, उसके चार या पाँच मैक्सिमम करेंगे। बट उससे पहले जितने भी रिपीटेशंस करेंगे या जितने भी हम वार्म अप सेट करेंगे वो उस वेट को ध्यान में रखते हुए करेंगे। Let suppose आज मुझे 180 का मैंने टारगेट सेट किया हुआ था कि मैंने 180 deadlift करनी है। उससे पहले जितने भी मैं सेट करूंगा उस टारगेट तक पहुंचने के लिए 180 तक जो मेरा वर्किंग सेट होगा, उससे पहले सारे सेट्स मेरे वार्म अप सेट होंगे।
अभी बेल्ट का भी यूज़ बताया जाएगा कि बेल्ट कहाँ रोल प्ले करती है। जिन लोगों को बैक इंजरीज पहले से हैं वो बेल्ट पहन के ही करें स्टार्टिंग से ही, वरना मैं बेल्ट अपनी 80 केजीज या 90 केजीज के बाद पहनना शुरू कर देता हूँ। Let's go. और हर वार्म अप सेट में मैं दो से तीन रेप्स करूँगा, चेक करने के लिए कहीं इधर उधर कोई मसल टाइटनेस तो नहीं हो रखी है, और ताकि मैं आगे वेट इंक्रीज कर सकूं। तो अभी बन चुका है वेट हमारा 10, 15, ट्वेंटी फाइव और 20 और 45 ईच और 90, आई मीन ये 100 क्रॉस हो चुका है, ठीक है। तो बेल्ट पहनते हैं और बेल्ट हमें उस लेवल तक टाइट करनी होती है ताकि जब हम अपना डायफ्राम से एक्सहेल करें या इनहेल करें तो हमें उसका पता चले कि आ, हम कुछ सांस ले रहे हैं या टाइट हो रही है। बेल्ट और टाइट होने का मतलब है जब हम एक्सहेल करेंगे दैट मीन्स आपने अपनी लोअर बैक को एंगेज कर लिया है। इसीलिए जब वर्कआउट्स करते हैं, चाहे deadlift करें या स्क्वाट्स करें, तो बेल्ट टाइट टाइट कब होगी? जब आप ये आपने सांस छोड़ी, बेल्ट टाइट हो जाएगी। दैट मीन्स आपने डायफ्राम से इनहेल और एक्सहेल करा है और आपने अपने कोर को एंगेज कर लिया है। जहाँ आपने बैक को पकड़ लिया, कभी भी आपको इंजरी नहीं होगी मेरी तरह जो मुझे छः या सात साल पहले हुई थी। अब ये ना ज़्यादा टाइट है ना ज़्यादा लूज़ है। अब अगर मैं एक्सहेल करूँगा तो बेल्ट ऑटोमेटिकली टाइट हो जाएगी। दैट मीन्स कोर जो है, लोअर बैक जो है, एंगेज हो जाएगी। देखो स्टॉक में से लिफ्टिंग स्ट्रैप्स निकाले हैं। इन स्ट्रैप्स का यूज़ क्या होता है कि आपकी रिस्ट और जो ओलंपिक बार है, ओलंपिक रोड है, इसको अच्छे से एंगेज कर लेता है और हाथ में जिनके बहुत ज़्यादा पसीना आता है तो एक ग्रिप अच्छी बन जाती है, टाइट बन जाती है। आप यूज़ करना चाहें और अच्छी ग्रिप के लिए तो वो चोक पाउडर आता है, आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं अपने हाथों पर। और क्लिप्स लगाना ना भूलें ताकि आपका वेट उधर उधर ना भागे। ये हो गई हमारी ग्रिप टाइट। मैंने बोला था आपको 60-70% तक जाना है, तो वो जब 100 हमने किया था वो हो चुका था। टेन टेन के जी और करते हैं तो ये हो जाएगा, it will become almost 190 K G, one ninety to two hundred बीच में रखते हैं।
सो अभी हो गया है ten ten twenty thirty forty five और forty eighty five eighty five both sides है। That means हो गया है one seventy plus twenty K जी की बार, तो ऑलमोस्ट one ninety two point five K G हो गया एग्जैक्ट अगर बात करूं तो। ये मेरा वर्किंग सेट है, तो इसके देखते हैं तीन चार जितना मैक्सिमम जाते हैं। Let's go. एक सौ नब्बे दो सौ किलो की deadlift मार के देखना, पता चल जाएगा। और जो बिगिनर्स हैं वो बिल्कुल मत करना, इंजरी बिल्कुल नहीं लेनी है, आराम से वेट को इंक्रीज़ करना है जो आपका मैक्सिमम है। मुझे 190 करना था, आप 100, 120, 150 वेट के पीछे मत भागना। पोस्चर पे ध्यान देना है, वो एज it is होना चाहिए और आपकी फॉर्म बिल्कुल बरकरार रहनी चाहिए, तभी आप प्रोग्रेसिवली आप उस वेट अपना इंक्रीज़ कर सकते हैं अपने वर्कआउट्स में। तो चलिए गाइस, अपने कुंडल और कवच उतारने का समय आ गया है। तो इस स्ट्रैप को मैंने कुंडल कह दिया और बेल्ट को मैंने कवच। तो सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। तो आपको ऐसे ही अपने वर्कआउट जब आप हैवी कंपाउंड लिफ्ट कर रहे हैं तो आपको दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले अपना जो पोस्चर है वो सही होना चाहिए, आपकी सेफ्टी यानी कि आपने बेल्ट पहनी हुई है और आपका कोर एंगेजमेंट, तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें रोल प्ले करती हैं। तो इसी तरीके से आप अपने वर्कआउट्स में जब भी आप वेट इंक्रीज़ करना चाहें, अपनी स्ट्रेंथ चेक करना चाहें या हैवी कंपाउंड लिफ्ट करना चाहें, तो आप इसी तरीके से प्रोग्रेसिवली अपना वेट को इंक्रीज़ करें जो आपका वर्किंग सेट आप मैक्सिमम करने वाले हैं। तो इसी तरीके से मिलते हैं किसी नए एपिसोड में अपने हैवी कंपाउंड लिफ्ट सीरीज़ में। Thank you for watching.